हेलो फ्रेंड्स, आज हम टोपी बच्चों का टोपी बनाने जा रहे हैं। ये आठ घर से स्टार्ट होगा, ठीक है? पहले आप आठ घर डाल लीजिए। आठ घर डालने के बाद देखिए एक घर सीधा, ठीक है? ऊन आगे, यहाँ जाली बनेगा, हर घर में जाली बनेगा, ठीक है? फिर ऊन आगे, फिर ऊन आगे, आठ घर डाल के हर घर में एक जाली बना लीजिए, ठीक है? ऊन आगे कर कर के इस तरह से सात जाली बनेगा, ठीक है? इस तरह से सात जाली बना लीजिए। ये बहुत ही आसान स्वेटर है, जिसे नहीं आता है वही इस, इस तरह का स्वेटर से पहले स्टार्टिंग कर ले, ठीक है? देखिए सात जाली आएगा, एक दो तीन चार पाँच, ये छः, ये सात, सात जाली आएगा। एक एक घर पर पीछे साइड से उल्टा उल्टा बीन लीजिए इस तरह से, पीछे साइड पूरा उल्टा, देखिए पीछे साइड पूरा उल्टा। फिर हम आगे साइड आएंगे, फिर एक किनारे एक बीन लीजिए या उतार लीजिए, ठीक है? अब फिर आगे करेंगे उनको एक जाली, किनारे साइड हमेशा इसी तरह से बनेगा। अब बीच में घर आपका बढ़ता जाएगा। अभी एक घर बनाए थे, अब यहाँ दो घर बनेगा, ठीक है? दो, फिर उन आगे, फिर दो घर बिन लीजिए, फिर उन आगे दो घर, इस तरह से घर बढ़ता जाएगा आपका, ठीक है? इस तरह से घर आपका बढ़ता जाएगा। फिर उन आगे दो घर बीन लीजिए। देखिए ये जो जाली है, ठीक है, इसी के ऊपर बनाना है आपको। फिर दो घर बीन लीजिए। इस तरह से आपका अब दो है, फिर तीन, फिर चार, इस तरह से आपका घर बढ़ता जाएगा। अब पूरा सात जाली तक हम बनाएंगे। वैसे आप उसका डबल बनाइएगा, आठ जाली तक हम बनाएंगे, आप उसका डबल सोलह जाली तक बीनिएगा, ठीक है? बच्चों की टोपी के लिए हम आठ जाली तक बीन करके आपको टोपी बताएंगे।
लेकिन आप आठ जाली नहीं बनाइएगा, आप सोलह जाली बनाइएगा, ठीक है? सोलह जाली तक आपको बुनना है तो बच्चों का टोपी बनेगा। हम आपको सिखाने के लिए हम इसमें आठ जाली बनाएँगे। आप उसका डबल बना लीजिएगा, ठीक है? आप उसका डबल बुनिएगा। हम सात जाली तक बताएँगे, आठ जाली तक आप सोलह जाली तक बुनिएगा। देखिए, इसी तरह से ये जाली बनता जाएगा, देखिए। फिर ये जाली जो है, सात जा, हम आठ जाली तक बिनेंगे, ठीक है? किनारे साइड एक ऊन उतार लीजिए या बिन लीजिए, ऊन आगे, फिर एक सीधा। इस तरह से आप पूरा अब तीन घर हो गया, ठीक है? देखिए, यहाँ जाली आ गया, ठीक इसी के सामने इसको बिनना है, ठीक है? देखिए, फिर एक, तीन घर, अब तीन घर आ गया। इसी तरह से आपका घर बढ़ता जाएगा। आप चाहें तो बच्चों का माथा नाप करके भी आप घेरा बना सकती हैं इसका, ठीक है? देखिए, इसके ऊपर ठीक आएगा। अब तीन घर है, फिर चार घर हो जाएगा, फिर पांच घर हो जाएगा। इस तरह से आपका ये जाली बढ़ता जाएगा। आप सोलह जाली तक बिनिएगा, ठीक है? हम आपको आठ जाली तक ही बिन के टोपी बता रहे हैं। ये बहुत ही आसान टोपी है, जो नहीं जानती है, पहली बार बना रही है, वो बहुत ही आसान से ये टोपी को बना सकती है, ठीक है? पीछे साइड उल्टा, इस तरह से हम आठ जाली तक आपको बिन के दिखाएंगे। देखिए, हम आठ जाली तक बिन चुके हैं, ठीक है? देखिए, आठ जाली है यहाँ पर, लेकिन आप सोलह जाली बिनिएगा, ठीक है? सोलह जाली बिन के फिर इसमें हम आठ कांटा सीधा उल्टा हम बिनेंगे। हम आठ कांटा सीधा उल्टा बिनेंगे, इसको यहाँ पर सीधा उल्टा आठ कांटा बिनेंगे। आप चाहें तो सोलह कांटा भी बिन सकते हैं, ठीक है? हम जो आठ कांटा बिनेंगे उसमें आप अलग-अलग कलर से भी आप बना सकते हैं, ठीक है? अब सीधा उल्टा आप सोलह जाली बनाइएगा, उसके बाद सीधा उल्टा बनाइएगा, सीधा उल्टा। अब जाली नहीं बनाना है, सिर्फ सीधा उल्टा बिनना है। आप चाहें तो इसके बाद डिज़ाइन भी डाल सकती हैं टोपी में, ठीक है।
मैं एकदम सिंपल डिज़ाइन बता रही हूँ। इस तरह से, इस तरह से सीधा उल्टा आठ कांटा बीन लीजिएगा। अलग अलग कलर से बीनिए या फिर एक ही कलर से, ठीक है? देखिए, हम दो कांटा बीन चुके हैं। अब हम चाहें तो इसमें हम वाइट भी लगा सकते हैं या आप एक ही कलर से बीन सकते हैं, ठीक है? इस तरह से, इस तरह से आप दूसरा दूसरा कलर ऐड करके भी आगे बना सकते हैं, ठीक है? दो कांटा ये भी बना लीजिए। देखिए, ये दो, ये भी दो कांटा कंप्लीट हो गया। अब हम फिर लाल कलर से चार कांटा बीन लेंगे, ठीक है? यहाँ पर आप अपना मन का भी कलर चेंज करके डाल सकती हैं, ठीक है? इस तरह से पूरा कंप्लीट कीजिए। देखिए, चार कांटा हम सीधा उल्टा हम बीन चुके हैं। चार कांटा सीधा उल्टा बीनने के बाद अब हम वाइट कलर का ऊन लगाएँगे, ठीक है? आप चाहे तो अपना मनपसंद का ऊन लगा सकती हैं, ठीक है? दो घर सीधा, इस तरह से दो घर सीधा बीन लीजिएगा। अब हम क्या करेंगे, इसमें डिज़ाइन बनाएँगे। देखिए, ये जो दो घर है ना वाइट कलर का, देखिए ये जो दो वाइट कलर घर है, इसी में हम ये डालेंगे, ठीक है? देखिए, इस तरह से निकालेंगे एक, फिर इसके ऊपर ये दो, ठीक है, इसके ऊपर दो, फिर इसके ऊपर वाले में इसमें देखिए ये तीन, फिर इसके ऊपर वाला में देखिए ये लास्ट चार, यानी हम चार का बना रहे हैं, ठीक है। अब इसी सबको पलट दीजिए। आप चाहें तो दूसरा डिज़ाइन भी डाल सकती हैं, ठीक है। कोई भी डिज़ाइन आप डाल के ये टोपी बना सकती हैं। बच्चे लोगों का बहुत ही आसान है।
देखिए इस तरह से पलट दीजिए। इस तरह से पलटने के बाद इसको साथ में बीन दीजिए, ठीक है। ये दोनों घर लेके साथ में इस तरह से बीन दीजिए। इसी तरह से ये पूरा कंप्लीट कीजिए। फिर दो घर सीधा बीन लीजिए। जितना का भी आपको गैप देना है दो दो घर का दीजिए या एक एक ही घर का दीजिए, जितना का भी गैप देना है आपको, आप इस तरह से गैप दे सकते हैं, ठीक है। फिर दो घर हो गया। फिर यहाँ इसमें डालिए वाइट वाला में एक, चार चार करके बनाना है, दो, तीन, ये चार। ये तो हम छोटा टोपी बना रहे हैं, आप छः घर डालिएगा, ठीक है, या आठ घर। आप सब डबल डबल कीजिएगा, इस तरह से पलट दीजिएगा। पलट के फिर ये दोनों को एक साथ बीन दीजिएगा, ठीक है, ऐसे एक साथ बीन दीजिएगा। तो इस तरह से आप ये कांटा कंप्लीट कीजिए। देखिए जितना भी घर है सब है इस तरह से बना लीजिए, ठीक है। जितना भी घर है साइड में सीधा बीन लीजिए। अब एक कांटा उल्टा, देखिए इस तरह से ये कंप्लीट हो गया, ठीक है। उल्टा साइड से पूरा उल्टा बीन दीजिए, उल्टा साइड से पूरा उल्टा, ठीक है। देखिए इस तरह से ये कंप्लीट हो गया। आप चाहें तो इस तरफ लाल ऊन लगा सकते हैं, ठीक है। इस तरह से लाल ऊन से भी दो कांटा बीन लीजिए। देखिए जाली बीनने के बाद हम दो कांटा लाल से ही सीधा उल्टा बीने हैं। उसके बाद ये आठ कांटा हम बीने हैं, आप इसका डबल लीजिएगा, ठीक है। हम आठ कांटा लिए हैं, आप यहाँ सोलह कांटा बीनिएगा। इसके बाद आप यहाँ झालर बनाइए या फिर कुछ और भी डिजाइन डाल सकती हैं। अब हम इसको हम बंद कर देंगे, ठीक है। आगे हम इसको अब हम नहीं बीनेंगे। आप चाहें तो इसको और इतना लंबाई बढ़ा सकते हैं। आप बच्चे का लंबाई चौड़ाई देख करके नाप करके बना लीजिएगा। अब हम इसे घर बंद करेंगे, ठीक है। जोड़ा जोड़ा करके इसे हम बंद कर देंगे। इस टाइप से इसे बंद कर दीजिए। बंद करने के बाद दोनों साइड से सिल लेना है, ठीक है।
देखिए इस तरह का ये आएगा, ठीक है। ये बहुत ही खूबसूरत टोपी है, बच्चे लोगों का बहुत आसान भी है, इसे बनाइए। देखिए इसे इस तरह से मोड़ दीजिएगा, पलट करके मोड़ करके इसे सिल लीजिएगा, ठीक है। इस तरह से सिल लीजिएगा, ये इस टाइप का दिखेगा। आप इसमें आठ घर या दस घर बॉर्डर बना लीजिएगा, उल्टा उल्टा दोनों तरफ से बीन के या फिर सीधा सीधा दोनों तरफ से बीन के, ठीक है। इसको और इतना चौड़ा बॉर्डर बना लीजिएगा। इसका सब डबल घर डालिएगा। देखिए इस तरह का ही है ये टोपी। देखिए इसके साइड में हम ये डिज़ाइन बना है, इसी तरह से आप डिज़ाइन डालिए या फिर सिर्फ बॉर्डर इस टाइप का बॉर्डर बना लीजिए उल्टा उल्टा, ठीक है। ये साइड से सी लीजिएगा। बाय।